Hello friends, so welcome to my YouTube channel. So इस वीडियो में आज हम बात करेंगे यहाँ पे operating system की जो नेक्स्ट वीडियो होगी और नेक्स्ट टॉपिक होगा उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे, जो कि होने वाला है यहाँ पे memory management. ऑलराइट, सो काफ़ी दिन हो गए वीडियोज नहीं बनाई थी, उसका रीज़न आप सभी को पता है कि यहाँ पे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की जो एग्ज़ाम थी उसका एनालिसिस कर रहा था और थोड़ा सेटअप को चेंज करने में बिजी था। अभी भी वाइट बोर्ड पे मैं इसीलिए नहीं बना पा रहा बिकॉज मैं परफेक्टली वाइट बोर्ड में लाइटिंग का काफ़ी प्रॉब्लम आ रहा है, वो सेट करूँगा उसके बाद ही मैं वाइट बोर्ड पे यहाँ पे पढ़ाऊँगा। बट ये जो अभी मैं पढ़ा रहा हूँ ये तरीका भी आपको बिल्कुल पसंद आएगा क्योंकि इसमें भी डिजिटल पैड से मैं कह सकता हूँ, डिजिटल पैड से, डिजिटल टीचिंग पैड होता है उससे मैं आपको पढ़ाऊँगा यहाँ पे। सो कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आने वाली है आपको समझने में और ये वीडियो बहुत अच्छी बनेगी मेरे हिसाब से, वाइट बोर्ड से भी ज़्यादा अच्छी ये बनेगी। आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये पढ़ाने का तरीका आपको कैसे लगता है, क्योंकि वाइट बोर्ड पे तो अभी मोबाइल से वीडियो रिकॉर्ड करता था तो वहाँ पे जूम इन जूम आउट होता रहता था, बार बार वो फोकस चेंज होता था। सो मुझे लगता है कि ये काफ़ी अच्छा तरीका रहेगा। हालांकि मैं एक दो वीडियोज़ बनाऊंगा इस पर, सो आपको कैसी लगती है आप बता देना। फिर से वापस हम वाइट बोर्ड पर ही आ जाएंगे अगर आपको ये पसंद नहीं आएगी तो, ठीक है। सो यहाँ पे हम बात करेंगे memory management, जो कि नेक्स्ट टॉपिक है, और इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि memory management पूरे टॉपिक को इसी वीडियो में मैं कंप्लीट कर दूँ। ये वीडियो हो सकती है कि 45 मिनट्स या एक घंटे की भी जा सकती है, बिकॉज इसमें मैं memory management को कंप्लीट यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं दिवाली से पहले पहले दोनों सब्जेक्ट्स को यहाँ पे कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा। सो इस वीडियो में memory management को मैं अच्छे से और जितना रिक्वायरमेंट है उतना पूरा इस वीडियो में यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करें कि memory management होता क्या है। ओके, अगर हम सबसे पहले बात करें बेसिकली कि memory management क्या होता है, memory management होता क्या है। अब ये अगर राइटिंग थोड़ी यहाँ पे ठीक ना लगे तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, मैं आपको Class Notes भी यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा। सो आपको लिखने की कोई ज़्यादा प्रॉब्लम है नहीं, मैं क्या बोल रहा हूँ वो आपको ज़्यादा ध्यान से समझना है। अभी क्या डिजिटल पैड है, इस पर लिखने में हो सकता है मुझे अभी ज़्यादा आदत ना हो तो थोड़ा राइटिंग ठीक से ना हो पाए, सो उसको आप कॉपरेट कीजिएगा। सो बात करें memory management क्या होता है। अब जैसे हमने बात किया कि सीपीयू के बारे में हमने काफ़ी ज़्यादा काफ़ी डिस्कस किया था, सीपीयू शेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स क्या होते हैं, कैसे प्रोसेस को शेड्यूल किया जाता है, और हम सीपीयू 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 के बारे में ही बात कर रहे थे। सो कहने का मतलब है अगर हम हमारे कंप्यूटर सिस्टम की बात करें तो सीपीयू के बाद मेमोरी है जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मेमोरी जो इम्पोर्टेंट पार्ट होता है क्योंकि हमारा सारा डेटा है वो मेमोरी में ही सेव होता है। अब हमारे पास मेमोरी ना होगी, of course CPU is very important, but after that CPU memory is another important part. So memory एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है। सो मेमोरी को अब मैनेज करना भी ज़रूरी होगा यहाँ पे। जैसे हमने सीपीयू मैनेजमेंट देखा था, सीपीयू को कैसे मैनेज कर सकते हैं एफिशिएंटली, इसी तरीके से Memory management भी यहाँ पे एक बड़ा फैक्टर है। मेमोरी को हम कैसे मैनेज कर सकते हैं। अब memory management क्या होता है ये आपको यहाँ पे समझना है। बेसिकली memory management का मतलब होता है कि memory management एक मैनेज, मेमोरी को मैनेज करने का तरीका है। तरीका मतलब कि जब हम इसमें यहाँ पर कोई मेमोरी है तो लेट से कोई प्रोसेस है, ओके, सो कोई प्रोसेस है, इसको मेमोरी चाहिए होगी। भाई प्रोसेस को रन होने के लिए, एग्जीक्यूट होने के लिए मेमोरी चाहिए। तो कौन, यहाँ पे कई प्रोसेस हो सकते हैं, हम बार पर बार बार पढ़ते हैं, मोर देन वन प्रोसेस हो सकते हैं, इन सबको मेमोरी चाहिए होगी। तो कौन से प्रोसेस को, कौन से प्रोसेस को कितनी मेमोरी चाहिए और वो कितने टाइम के लिए हमें अलोकेट करनी है, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें operating system ही डिसाइड करता है कि कौन से प्रोसेस को कितने टाइम के लिए कितनी मेमोरी दी जानी है। जब कोई प्रोसेस नई मेमोरी की रिक्वेस्ट करता है तो उसको हमें मेमोरी प्रोवाइड करनी होगी। तो मेमोरी प्रोवाइड करनी होगी तो कितने टाइम के लिए कितनी मेमोरी प्रोवाइड करना है, वो सारा जो मैनेजमेंट होता है, और आगे भी हम memory management में और डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा। तो ये बेसिकली मेमोरी को मैनेज करने का तरीका ही memory management कहलाता है, है ना। ये मैंने सिंपल शब्दों में आपको समझाया। हालांकि memory management में और काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, logical address, physical address, segmentation क्या होता है, fragmentation क्या होता है। सो ये सारे टॉपिक हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अभी आप थोड़ा पेशेंस रखें और आगे हम बात करते हैं यहाँ पे। अब आपको memory management समझ आ गया, ठीक है। अब हमको पता है कि हम हमारी मेमोरी होती है वो एक तरीके से इस तर, एरेज में डिवाइड होती है, हम कह सकते हैं मेमोरी इस तरीके से डिवाइड होती है, सेल्स में डिवाइड होती है, है ना। ये हमारी लेट से मेमोरी। अब ये एक सेल है, इस तरीके से सेल्स में डिवाइड होती है एक तरीके से, और इन सेल का यहाँ पे कोई एड्रेस होता है, कह सकते हैं सेल होता है और इसका हर सेल का एड्रेस होता है। कह सकते हमारी मेमोरी है उसका कुछ एड्रेस तो होता ही है ना, तो मतलब कि मेमोरी इस तरीके से डिवाइड होती है और उनमें जो हर सेल है कह सकते हैं कि उसका एड्रेस होता है। तो हम कह सकते हैं कि मेमोरी बेसिकली एड्रेस में डिवाइड होती है। तभी तो हम मेमोरी को एक्सेस करना है, लेट से हमें इस सेल पे कोई वैल्यू टेन स्टोर है तो हमें इसको एक्सेस करना है, तो हम कैसे एक्सेस करेंगे, इस सेल का जो भी एड्रेस होगा उसके थ्रू तो हम इसको एक्सेस करेंगे। तो बेसिकली एड्रेस यहाँ पे होता है। तो अब एड्रेस भी दो टाइप के होते हैं, ये तो हो गया <clears throat> एड्रेस बेसिकली यहाँ पे होता है, दो टाइप का एड्रेस हो जाएगा। एक हो जाएगा यहाँ पे बात करूँ मैं लॉजिकल एड्रेस, एक तो होता है लॉजिकल एड्रेस, अभी हम बात करेंगे क्या होता है लॉजिकल एड्रेस, और दूसरा एक तो हो जाएगा लॉजिकल एड्रेस और दूसरा हो जाएगा यहाँ पे फिजिकल एड्रेस। ओके, दूसरा हो जाएगा यहाँ पे फिजिकल एड्रेस। अब हम बात करें one by one, logical address क्या होता है और फिजिकल एड्रेस क्या होता है। अब बेसिकली हमारी बात करें, मैं सबसे पहले मैं बात करूं अगर फिजिकल एड्रेस की, है ना। सो फिजिकल एड्रेस की मैं बात करूं तो हमारी जो मेमोरी होती है, ये मेमोरी है हमारी। अब इस मेमोरी में जो एक्चुअल एड्रेस, जो एड्रेस मैंने बताया था इन सेल्स का एड्रेस होता है, तो ये हो गया हमारी एक्चुअल मेमोरी है, ये एक्चुअल मेमोरी है हमारी, है ना, जो हार्डवेयर होता है, मेमोरी हार्डवेयर ही होगा। अब इसका जो एड्रेस होता है उसको बेसिकली वो एक एक्चुअल एड्रेस होता है, वो एक्चुअल एड्रेस होता है जिस पे हमारा डेटा स्टोर होता है। तो एक्चुअल एड्रेस है, इसको बोलते हैं फिजिकल एड्रेस। बेसिकली जो हमारा एक्चुअल मेमोरी में जो एड्रेस होता है, जो मेमोरी में प्रेजेंट एड्रेस होता है, जो मेमोरी का एड्रेस होता है, उसको हम एक्चुअल एड्रेस भी कह देते हैं। तो बेसिकली ये एड्रेस है, इसको क्या बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे फिजिकल एड्रेस। इसको क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे फिजिकल एड्रेस, है ना। अब ये फिजिकल एड्रेस है जो किसके द्वारा जनरेट किया जाता है, बेसिकली ये फिजिकल एड्रेस है जो एमएमयू के द्वारा जनरेट किया जाता है। अब एमएमयू क्या है, एमएमयू का फुल फॉर्म है memory management unit. MMU मतलब memory management यूनिट। तो अब इतना आपको समझ आ गया फिजिकल एड्रेस क्या है कि हमारी जो मेमोरी है, हमारा जो हार्डवेयर है, ये मेमोरी है, और मेमोरी एक हार्डवेयर ही होगा, चिप ही तो होगी, एक हार्डवेयर है। तो इसमें जो एड्रेस प्रेजेंट होता है वो बेसिकली हमारा एक्चुअल एड्रेस होता है, उसको बोलते हैं फिजिकल एड्रेस बोलते हैं। और ये बेसिकली memory management यूनिट है, एमएमयू है, उसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है। जो हमारा फिजिकल एड्रेस है जो एमएमयू memory management यूनिट के द्वारा जनरेट किया जाता है, उसी के द्वारा ये कंट्रोल किया जाता है memory management यूनिट के द्वारा। सो ये हो गया हमारा फिजिकल एड्रेस। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर, हम, हम मतलब कि यूज़र है जो कभी भी फिजिकल एड्रेस से कम्युनिकेट नहीं कर सकता। अब यूज़र है जो फिजिकल एड्रेस से कम्युनिकेट नहीं कर सकता है। सो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, यूज़र है जो मेमोरी हमारे फिजिकल एड्रेस है, फिजिकल एड्रेस है उसको एक्सेस नहीं कर सकता है। जो यूज़र है हमारा वो फिजिकल एड्रेस को एक्सेस नहीं कर सकता है। एक्सेस मतलब कि डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता है, डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता है फिजिकल एड्रेस को। जो हमारा सीपीयू होता है, जो बेसिकली वो कहते हैं कि वो इनडायरेक्ट, वो लॉजिकल एड्रेस पे काम करता है, वो लॉजिकल एड्रेस यहाँ पे प्रोवाइड करता है, जनरेट करता है। सो अब लॉजिकल एड्रेस की नीड यहाँ पे इसीलिए होगी क्योंकि जो हमारा कोई प्रोग्राम है, लेट से वो रन हो रहा है, जो हमारा कोई प्रोग्राम है वो अगर रन होता है, अब ये प्रोग्राम हमारा रन हो रहा है तो ये जब सीपीयू इसके लिए यहाँ पे कोई एड्रेस जनरेट करेगा एक अलग से, और वो एड्रेस होता है जो सीपीयू जनरेट करता है, उसको हम बोलते हैं बेसिकली यहाँ पे लॉजिकल एड्रेस, लॉजिकल एड्रेस, या इसको हम बोलते हैं यहाँ पे वर्चुअल एड्रेस, या इसको बोलते हैं वर्चुअल एड्रेस। सो अब लॉजिकल एड्रेस क्या हो गया? लॉजिकल एड्रेस बेसिकली वो एड्रेस होता है जो सीपीयू के द्वारा जनरेट किया जाता है और इसको लॉजिकल एड्रेस भी बोलते हैं या इसको वर्चुअल एड्रेस भी बोलते हैं। अब हम तो यूजर तो फिजिकल एड्रेस से डायरेक्ट एक्सेस नहीं कर सकता है, तो यहाँ पे वर्चुअल एड्रेस वो है जो सीपीयू जनरेट करता है और इस वर्चुअल एड्रेस को ही यूजर है वो एक्सेस कर सकता है। वर्चुअल एड्रेस को ही यूजर एक्सेस कर सकता है। तो वर्चुअल एड्रेस क्या हो गया? वर्चुअल एड्रेस सीपीयू के द्वारा जनरेट किया जाता है और यूजर है जो वर्चुअल एड्रेस के साथ ही कम्युनिकेट कर सकता है, इसी को वो मैनिपुलेट कर सकता है, इसी को वो एक्सेस कर सकता है। सो आपको यहाँ पे समझ आ गया लॉजिकल एड्रेस क्या होता है और यहाँ पे फिजिकल एड्रेस बेसिकली क्या होता है, ये दोनों आपको यहाँ पे समझ आ गया होगा। लॉजिकल एड्रेस है या कह सकते हैं वर्चुअल एड्रेस है जो सीपीयू के द्वारा जनरेट किया जाता है, और जो हमारा फिजिकल एड्रेस है जो कि हमारा एक्चुअल एड्रेस है वो यहाँ पर, अ, हमारे एमएमयू के द्वारा जनरेट किया जाता है, मतलब कि memory management यूनिट के द्वारा यहाँ पे ये डेवलप किया जाता है। ऑलराइट, सो अब यहाँ पर ये आपको दोनों समझ आ गया कि वर्चुअल एड्रेस और यहाँ पे फिजिकल एड्रेस क्या होता है। अब होता है यहाँ पे वर-, एक होता है यहाँ पे फिजिकल एड्रेस स्पेस, एक होता है यहाँ पे एक टर्म आती है फिजिकल एड्रेस स्पेस, और एक होता है यहाँ पे वर्चुअल एड्रेस स्पेस या कह सकते हैं, अ, लॉजिकल एड्रेस स्पेस। ओके, सो अब हमारा फिजिकल एड्रेस स्पेस क्या हो जाएगा, जो भी सारे हमारे फिजिकल एड्रेस हैं उनके सेट को ही हम फिजिकल एड्रेस स्पेस कहते हैं। बेसिकली सिंपल सा ये आपको बता देता हूँ मैं, set of all physical address, set of all physical address, जो सारे फिजिकल एड्रेस हैं उनके सेट को ही हम यहाँ पर फिजिकल एड्रेस स्पेस कहते हैं। और इसी तरीके से यहाँ पे जो लॉजिकल एड्रेस हैं उनके सेट को हम यहाँ पे लॉजिकल एड्रेस स्पेस कहते हैं, या इसको बोल सकते हैं set of all logical address. जो सारे लॉजिकल एड्रेस हैं उनके सेट को हम लॉजिकल एड्रेस स्पेस कहते हैं और फिजिकल एड्रेस के सेट को यहाँ पे हम फिजिकल एड्रेस स्पेस कहते हैं। ठीक है, सो ये एक छोटी टर्म थी इसलिए मैंने आपको बता दिया था। अब यहाँ पर हमने इतना समझ लिया है कि बेसिकली लॉजिकल एड्रेस क्या होता है, वर्चुअल एड्रेस और फिजिकल एड्रेस यहाँ पे क्या होते हैं, और फिजिकल एड्रेस स्पेस क्या होता है और लॉजिकल एड्रेस स्पेस यहाँ पे क्या होता है। अब इतना हमने यहाँ पे समझ लिया है कि बेसिकली हमारा जो एड्रेस है दो टाइप के एड्रेस होते हैं। जैसे हमें एक तो पता है कि हमारा फिजिकल एड्रेस हो जाएगा जो कि हमारा मेमोरी में होता है, जो मेन एड्रेस होता है मेमोरी का एड्रेस होता है वो एक्चुअल एड्रेस होता है, और एक होता है हमारा वर्चुअल एड्रेस या हम कह सकते हैं लॉजिकल एड्रेस। ओके, सो अब हमारा जो यूजर है वो तो वर्चुअल एड्रेस को ही डील कर सकता है, उसी के साथ कम्युनिकेट कर सकता है, उसी को एक्सेस कर सकता है। और वर्चुअल एड्रेस है जो किसके द्वारा जनरेट किया जाता है, सीपीयू के द्वारा जनरेट किया जा रहा है। अब यहाँ पर हमारा जो डेटा होता है, हमारा जो भी कोई डेटा है, कोई प्रोग्राम है, वो तो हमारा यहाँ पे इसमें स्टोर होगा। जो डेटा है हमारा तो भाई फिजिकल जो एक्चुअल मेमोरी होती है उसी में तो स्टोर होगा। वर्चुअल एड्रेस क्या होता है, वर्चुअल तो काल्पनिक एड्रेस है एक तरीके से, वो रियल में एग्जिस्ट नहीं करता है। जो वर्चुअल एड्रेस है हमारा ये रियल में एग्जिस्ट नहीं करता है, रियल में एग्जिस्ट नहीं करता है। ये एक समझने के लिए हमारा memory management करने के लिए जनरेट किया जाता है। एक्चुअल एड्रेस ये एड्रेस है जो कि हमारा एग्जिस्ट करता है, ये एक्चुअल एड्रेस है और इसी में डेटा स्टोर होता है। तो हम जो वर्चुअल एड्रेस सीपीयू जनरेट कर रहा है, अब डेटा को एक्सेस करना होगा तो हमें फिजिकल एड्रेस पे तो जाना ही होगा ना। तो फिजिकल मतलब कि जो हमारा वर्चुअल एड्रेस है इसको यहाँ पर ट्रांसलेट करना होगा, इसको यहाँ पे ट्रांसलेट करना होगा किसको, फिजिकल एड्रेस में। मतलब कि जो हमारा लॉजिकल एड्रेस है, लॉजिकल एड्रेस है इसको हमें यहाँ पे ट्रांसलेट करना होगा किसमें, फिजिकल एड्रेस में। फिजिकल एड्रेस में इसको यहाँ पे ट्रांसलेट करना होगा। मतलब लॉजिकल एड्रेस को फिजिकल एड्रेस में ट्रांसलेट करना होगा, या हम इसको कह सकते हैं मैप करना होगा, तभी तो हम एक्चुअल डेटा को हम स्टोर कर पाएंगे। तो इसको क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं यहाँ पे बेसिकली मैपिंग, मेमोरी मैपिंग, या आप सिंपल कह सकते हैं मैपिंग। मतलब कि जो हमारा लॉजिकल एड्रेस है उसको एक्चुअल एड्रेस से जो मेमोरी में होता है एक्चुअल एड्रेस, उससे मैप करना ही यहाँ पे मेमोरी मैपिंग कहलाता है। सो इतना मैं आपको समझ आ गया कि जो सारा डेटा होता है हमारा जो एक्चुअल मेमोरी में होता है, हमारा फिजिकल मेमोरी में होता है, तो जब वर्चुअल मेमोरी है हमारी या लॉजिकल मेमोरी है उसको हमें ट्रांसलेट करना होगा, वर्चुअल एड्रेस को हमारे फिजिकल एड्रेस में ट्रांसलेट करना होगा, तभी हम इसको एक्चुअल डेटा को एक्सेस कर पाएंगे। सो इसको बोलते हैं बेसिकली मेमोरी मैपिंग। अब इसके और भी कई तरीके होते हैं, हम सिंपल सा इतना आपको डेप्थ में यहाँ पे जाना नहीं है। बेसिकली कैसे करते हैं मैपिंग, जैसे हम एग्जांपल लूँ मैं यहाँ पे कि हमारी ये हमारी मेन मेमोरी है, सपोज ये मेन मेमोरी है और इसमें एड्रेस है हमारे, है ना। तो लेट से यहाँ पे एक हज़ार, ग्यारह सौ, है ना, और यहाँ पे बारह सौ, इस तरीके से एड्रेस में डिवाइडेड है ये मेमोरी। अब लेट से यहाँ पे हमारा कोई प्रोग्राम है बारह सौ, उसमें हमारा कोई प्रोग्राम है वो स्टोर है, हमारी एक्चुअल मेमोरी है, है ना। तो बारह सौ जो हमारा फिजिकल एड्रेस है, मतलब जो रियल एड्रेस है, इसमें कोई प्रोग्राम है। अब हमें लेट से इसको एक्सेस करना है तो हमारा जो सीपीयू होगा वो क्या करेगा, जो हमारा सीपीयू है जो लेट से एक वर्चुअल एड्रेस या लॉजिकल एड्रेस जनरेट करेगा, लॉजिकल एड्रेस जनरेट करेगा। तो लेट से जो सीपीयू लॉजिकल एड्रेस जनरेट करता है वो यहाँ पे है लेट से दो, दो सौ। मैं आपको क्या समझा रहा हूँ, मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि हम लॉजिकल एड्रेस को फिजिकल एड्रेस में कैसे ट्रांसलेट करते हैं। एक सिंपल सा मेथड बता रहा हूँ, जनरली हम डिटेल में नहीं जाना हमें, मैं फिर से बता रहा हूँ। तो जैसे लॉजिकल एड्रेस सीपीयू ने जनरेट किया वो कितना है यहाँ पे 200 है, ठीक है। तो ये 200 है। अब यहाँ पे बेसिकली एक फार्मूला कह सकते हैं आप, फिजिकल एड्रेस हमें वर्चुअल एड्रेस है, इसको इस लॉजिकल एड्रेस को हमें फिजिकल एड्रेस में ट्रांसलेट करना है या कह सकते हैं मैप करना है। सो बेसिकली हमारा फिजिकल एड्रेस कैसे प्राप्त होगा हमें, जो फिजिकल एड्रेस है उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक होता है बेस एड्रेस, यहाँ पे एक होता है बेस एड्रेस और फिर प्लस इसमें बेस एड्रेस में हम क्या करेंगे, हम लॉजिकल एड्रेस को ऐड कर देते हैं। लॉजिकल एड्रेस एक सिंपल सा फॉर्मूला बता रहा हूँ मैं, आगे मैं बोल रहा हूँ, डेप्थ में हमें नहीं जाना है। सो हमें फिजिकल एड्रेस प्राप्त करना है तो बेस एड्रेस होता है जो कि बेस रजिस्टर में जो हमारा बेस एड्रेस होता है, जो बेस एड्रेस होता है वो कहाँ पे होता है, वो बेस रजिस्टर में स्टोर होता है। बेस रजिस्टर में यहाँ पे स्टोर होगा। तो हमारा जो बेस एड्रेस है, बेस रजिस्टर में जो वैल्यू है, जो एड्रेस स्टोर है, उसको बेस एड्रेस कह सकते हैं। उसमें हमें लॉजिकल एड्रेस को ऐड कर देंगे तो हमें फिजिकल एड्रेस यहाँ पे मिल जाएगा। तो लेट्स से सीपीयू ने एक एड्रेस हमें जनरेट किया 200 जो कि लॉजिकल एड्रेस है। अब हमें इसको ट्रांसलेट करना है किसमें, फिजिकल एड्रेस में। तो इसके करस्पॉन्डिंग हमें फिजिकल एड्रेस प्राप्त करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे बेस एड्रेस लेट से 1000 है, बेस एड्रेस में लेट से बेस एड्रेस की वैल्यू 1000 है, तो 1000 में हम 200 को ऐड कर देंगे तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे हमें मिलेगा 1200, ओके, 1200 मिलेगा। अब ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा फिजिकल एड्रेस, और हो सके इसको कह सकते हैं कि ये हमारा एक्चुअल एड्रेस है जिस पे हमारी प्रोग्राम है यहाँ पे स्टोर है। तो अब 200 क्या था, 200 तो एक लॉजिकल एड्रेस था, एक वर्चुअल एड्रेस था, काल्पनिक एड्रेस था जो कि समझने के लिए यूज़ किया गया था, मेमोरी मैनेज करने के लिए यूज़ किया गया था। ये रियल में कहीं एग्जिस्ट नहीं करता, 200 यहाँ पे कहीं नहीं है। बट 1200 हमने इसको कन्वर्ट किया किसमें, फिजिकल एड्रेस में, तो 1200 यहाँ पे मेमोरी में एग्जिस्ट करता है, इस पे हमारा डेटा स्टोर है, वहाँ से हम एक्सेस कर लेंगे। तो हम 200 को मतलब कि कहने का मतलब क्या है, अब हम फिजिकल मेमोरी को मतलब 200 था उसको हम डायरेक्ट तो एक्सेस नहीं कर पा रहे ना कि डायरेक्ट यहाँ से हमने प्रोग्राम एक्सेस कर लिया, हम उसको फिजिकल एड्रेस को हम पहले वर्चुअल एड्रेस से फिजिकल एड्रेस में ट्रांसलेट करेंगे तब उसको हम एक्सेस कर सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि फिजिकल एड्रेस को बेसिकली जो फिजिकल एड्रेस है उसको हम डायरेक्टली यहाँ पे ट्रांसले एक्सेस नहीं कर सकते। फिजिकल एड्रेस को यूजर डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता, इनडायरेक्टली तो एक्सेस कर ही रहे हैं, उसको ट्रांसलेट करने के बाद हम फिजिकल एड्रेस में ट्रांसलेट कर लेंगे तो हम एक्सेस कर सकते हैं। सो ये था बेसिकली यहाँ पर आपको समझ आया होगा कि मेमोरी मैपिंग क्या होता है और मेमोरी मैपिंग कैसे करते हैं, ये आपको यहाँ पे समझ आ गया। अब बेसिकली यहाँ पे होता है memory management की कुछ टेक्निक्स होती हैं, वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Memory management की कुछ यहाँ पे टेक्निक्स हैं, हम कह सकते हैं यहाँ पे memory management की कुछ, या मैनेजमेंट या फिर कह सकते हैं कि मेमोरी को अलोकेट करना है तो मेमोरी अलोकेशंस की कुछ यहाँ पे टेक्निक्स हैं, उनके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अब जब कोई हमारा जो प्रोसेस है वो रिक्वेस्ट करेगा कि उसको मेमोरी चाहिए उस प्रोसेस को, तो उस प्रोसेस को मेमोरी चाहिए तो हमें इसको मेमोरी अलोकेट करना होगा, है ना। सो मेमोरी अलोकेट करना होगा। अब उसको मेमोरी कैसे अलोकेट करना है, इसके कुछ मेथड्स कह सकते हैं, इसकी कुछ टेक्निक्स हैं जिससे कि हम मेमोरी को अच्छे से एफिशिएंटली यहाँ पे मैनेज कर सकें और उसको अलोकेट कर सकें। तो इसके लिए कुछ टेक्निक्स अपनाई जाती हैं, तो उनको बोलते हैं बेसिकली memory management टेक्निक्स। अब वो क्या होती हैं उनको हम वन बाय वन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो बेसिकली पहली हो जाएगी यहाँ पे है सिंगल पार्टीशन अलोकेशन। अभी क्या है, मेमोरी अलोकेट करने की टेक्निक्स हैं। पहला हो जाएगा सिंगल पार्टीशन अलोकेशन, तो ये हो जाएगा सिंगल पार्टीशन अलोकेशन टेक्निक, मतलब कि सिंगल पार्टीशन। अब इसका नाम से ही पता चल रहा है सिंगल पार्टीशन, मतलब कि हमारे पास पूरी मेमोरी है। लेट से हमारे पास ये कंप्लीट मेमोरी है एक, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास मेमोरी है, है ना। सो, अब सिंगल पार्टीशन का मतलब यह है कि इसमें सिंगल पार्टीशन होता है, एक ही पार्टीशन होता है एक तरीके से, जो पूरी मेमोरी है इसको हम यूजर के लिए अलोकेट कर देते हैं। बेसिकली पूरी नहीं कह सकते इसको, सिंगल पार्टीशन नहीं कह सकते, इसको बोल सकते हैं कि इसमें दो पार्ट में डिवाइड करते हैं हम। बेसिकली इसको, इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो एक पार्ट हो जाएगा जो मेजर पार्ट, बड़ा पार्ट है, उसको बोलते हैं यूजर, और एक दूसरा हो जाएगा ओएस के लिए हो जाएगा। मतलब एक तो यूजर के लिए अलोकेट कर देंगे और एक हो जाएगा ओएस के लिए। तो इस सिंगल पार्टीशन इसलिए बोलते हैं क्योंकि मेजर पूरी मेमोरी है, लगभग ऑलमोस्ट पूरी मेमोरी यूजर के लिए अलोकेट कर देते हैं। ओएस के लिए तो छोटी सी स्मॉल मेमोरी की नीड है। तो इसमें बेसिकली कह सकते हैं कि ये जीरो से लेके और लेट से वन ट्वेंटी फोर दो मतलब एक हज़ार चौबीस के बी की यहाँ पे मेमोरी है लेट से हमारे पास। तो लेट से हंड्रेड के का यहाँ पे इसको बस यूएस को ओएस को अलोकेट कर देंगे operating system को, बाकी की जो मेमोरी है वो हमारे यूजर के लिए हो जाएगी। मतलब कि इसलिए कह सकते हैं कि पूरी सिंगल पार्टीशन, मतलब कि ओएस के लिए तो छोटी सी मेमोरी चाहिए होती है, वो रिजर्व होती है ऑलरेडी, ऑलरेडी रिजर्व होती है वो मेमोरी। तो उसके अलावा जो मेमोरी बचती है उसको, उसमें कोई पार्टीशन नहीं किया जाता है, उसको एक ही पार्टीशन होता है और उस पूरी को हम यूजर के ही काम के लिए अलोकेट कर देते हैं बेसिकली। तो इसमें कोई पार्टीशन नहीं किया जाता, कहने का मतलब यह है। तो इसको बोलते हैं सिंगल पार्टीशन। ये बेसिकली कहाँ पे पुराने टाइम पे यूज होती थी, कब, जब एम एस डॉस में यही मेमोरी टेक्निक, मेमोरी को अलोकेट करने की यही टेक्निक होती थी। उसमें कोई पार्टीशन नहीं होता था, सिंपल एक पार्टीशन होता था, जो मेमोरी है उसको यूजर इस <coughs> स्पेस के लिए यहाँ पे अलोकेट कर देती थी। तो ये हो गया हमारे पास बेसिकली यहाँ पे सिंगल पार्टीशन अलोकेशन। अब हमारे पास दूसरा होता है यहाँ पे, दूसरा मेथड है जो है मल्टीपल पार्टीशन, मतलब कि उसमें मल्टीपल हम पार्ट्स करेंगे, multiple partition allocation. Single partition में तो क्या हुआ, हमने कोई पार्टीशन नहीं किया, एक सिंगल पार्टीशन, एक सिंगल पार्ट में जो भी पार्ट है उसको अलोकेट कर दिया। अब बेसिकली मल्टीपल पार्ट्स में क्या है कि ये जो मेमोरी है इसको भी हम मल्टीपल पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड कर देते हैं। सो मल्टीपल पार्टीशन में बेसिकली मेमोरी है उसको मल्टीपल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। अब वो कहने का मतलब है जो हमारी लेट से ये मेमोरी है हमारी, है ना, अब एक छोटा सा स्पेस मेमोरी का वो तो ओएस के लिए ऑलरेडी रिजर्व होता है, लेट से ऑलरेडी रिजर्व होता है। अब जो बाकी की जो मेमोरी है इसमें पहले एक ही पार्ट किया था, अब इसको भी हम क्या करेंगे बेसिकली पार्ट्स में यहाँ पे छोटे छोटे पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड कर देंगे, तो मल्टीपल पार्ट्स मतलब इनके बना देंगे। अब ये जो पार्ट्स हैं ये या तो फिक्स साइज़ के भी हो सकते हैं, है ना, मतलब कि फिक्स साइज़ के भी हमें पार्ट्स हैं जो सब सेम फिक्स साइज़ के भी हो सकते हैं, या फिर ये अलग अलग या डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग साइज़ के भी यहाँ पे ये हो सकते हैं, है ना। तो ये फिक्स साइज़ के भी हो सकते हैं, अलग अलग साइज़ के भी हो सकते हैं। तो अब इसमें दो तरीके हो गए बेसिकली। अब मैं इधर लिख रहा हूँ यहाँ पे, इसमें भी क्या हो गया, हम मल्टीपल पार्टीशन में पहला क्या हो जाएगा यहाँ पे कह सकें तो ये हो जाएगा fix partition scheme, fix partition scheme या कह सकते हैं मेथड कुछ भी है ना। मतलब कि इसमें एक तो हो गया कि जो मल्टीपल पार्ट्स हम कर रहे हैं अलग अलग पार्ट्स, वो सेम फिक्स साइज़ के पार्ट में डिवाइड करें, और एक हो जाएगा वेरिएबल पार्टीशन स्कीम, मतलब कि जो मल्टीपल पार्ट्स हम बना रहे हैं वो अलग अलग रैंडम साइज़ का, मतलब एक किसी और साइज़ का है, दूसरा किसी अलग साइज़ का है, तीसरा किसी अलग साइज़ का है, वेरिएबल साइज़ के पार्ट्स में उसको डिवाइड करें। और पहला है यहाँ पे फिक्स साइज़, मतलब सेम को एक फिक्स साइज़ के पार्टीशंस में पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। तो बेसिकली इस जो fix size fix partition scheme है इसमें क्या करेंगे, मेमोरी को फिक्स साइज़ के कई पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड कर देंगे, और हर एक पार्ट जो हमारा कहने का मतलब है, जैसे मैं ये मेमोरी है हमारी लेट से, इसको मल्टीपल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, है ना, क्योंकि मल्टीपल पार्टीशन अलोकेशन मेथड तो पढ़ ही रहे। अब जो एक छोटा सा पार्ट है वो तो ऑलरेडी रिजर्व होता है किसके लिए, ओएस के लिए रिजर्व हो जाएगा, operating system के लिए। अब जो बाकी के ये मेमोरी का मेन पार्ट था इसको छोटे छोटे पार्ट्स में यहाँ पर इसने हमने मल्टीपल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब हम बात करें फिक्स पार्टीशन स्कीम की, मतलब कि इसमें जो ये पार्ट्स हैं इसको फिक्स पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। लेट से हंड्रेड हंड्रेड के पार्ट्स में इसको यहाँ पे डिवाइड कर देंगे, इस तरीके से कंटिन्यू होता जाएगा। तो इस मतलब क्या हुआ, फिक्स साइज़ के पार्ट्स में इसको डिवाइड कर दिया है। और जब हर पार्ट में एक कह सकते हैं कि हम यहाँ पर प्रोसेस को अलोकेट कर देते हैं, जो भी अलग पार्ट होता है वो सेपरेट पार्ट है, उसमें सेपरेट प्रोसेस को यहाँ पे हम अलोकेट कर देते हैं। जब भी कोई प्रोसेस को लेट से मेमोरी चाहिए तो उसको एक सेपरेट एक फिक्स साइज़ का जो ब्लॉक है उसमें प्रोसेस को यहाँ पे अलोकेट कर देते हैं। और अब होता है यहाँ पे सेकंड है जो है बेसिकली यहाँ पे वेरिएबल साइज़, मतलब कि जिसकी साइज़ वेरी कर सके, हम इसको कह सकते हैं वेरिएबल साइज पार्टीशन स्कीम, है ना। मतलब कि इसमें जो मेमोरी है हमारी, इसमें इसको मल्टीपल पार्ट्स में तो हम डिवाइड करेंगे, बट इसकी अलग अलग साइज़ का हो सकता है। लेट से ये हमारा है 200 साइज़ का, ये हो जाएगा लेट से 100 का, ये हो जाएगा लेट से 50 के का, और ये हो जाएगा लेट से 25 के का, ऐसे हो सकता है। मतलब है ना, मतलब कि इसको अलग अलग साइज़ में यहाँ पे डिवाइड कर रहे हैं, फिक्स साइज़ में नहीं डिवाइड कर रहे हैं। अर्लियर पहले क्या था, यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड साइज़ के लेट से कोई भी फिक्स साइज़ में डिवाइड कर रहे हैं, बट यहाँ पे जो ब्लॉक्स हैं वो अलग अलग साइज़ के हो सकते हैं। कोई 200 साइज़ का हो सकता है, कोई हंड्रेड के का हो सकता है, कोई फिफ्टी के का, कोई फिफ्टी ट्वेंटी फाइव के का, मल्टीपल्स पार्ट्स हैं वो वो अलग अलग साइज़ के हो सकते हैं। तो इसको बोलते हैं बेसिकली मल्टी पार्टीशन इसकी। अब इसमें क्या करेंगे, बेसिकली जब भी कोई प्रोसेस को असाइन किया जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसमें जब कोई प्रोसेस आएगा लेट से, अब तो यहाँ पे बेसिकली कोई प्रोसेस आता था तो क्या करते थे, लेट से कोई प्रोसेस है हमारे पास और उसको बेसिकली लेट से यहाँ पे फोर्टी, फोर्टी के बी की मेमोरी चाहिए लेट से फॉर एग्जांपल। तो यहाँ पे क्या करते थे, सारे पार्ट्स हैं जो सेम साइज़ के, तो एक किसी भी पार्ट को यहाँ पे प्रोसेस को अलोकेट कर देते, है ना, चाहे वो हंड्रेड के का है बट हमें फोर्टी के की नीड है, बट उस पूरे प्रोसेस को, पूरे ब्लॉक को वहाँ पे उसको अलोकेट कर देते थे। अब वेरिएबल साइज़ में क्या होता है, वेरिएबल साइज़ में अलग अलग साइज़ के यहाँ पर ब्लॉक्स है हमारे पास में। तो अब लेट से कोई प्रोसेस आएगा, लेट से उसको फोर्टी के की यहाँ पे नीड है, है ना, तो हम क्या करेंगे इसमें, इसमें कोई भी एक प्रोसेस, एक भी एक अलग अलग साइज़ के पार्ट है, सेम साइज़ के होते हैं तो कोई सा भी ब्लॉक हम उसको अलोकेट कर देते हैं, बट यहाँ पे सब ब्लॉक हैं जो अलग अलग साइज़ के हैं। तो अब हमें क्या करना है कि कोई एक ऐसा ब्लॉक है जो उस प्रोसेस को असाइन करना है, जो कि उस ब्लॉक, जो उस प्रोसेस को रिक्वायरमेंट है उस मेमोरी की उतनी अवेलेबल हो, मतलब कहने के लिए जो उस प्रोसेस के लिए पर्याप्त मेमोरी हो उस ब्लॉक को यहाँ पे हम अलोकेट कर देंगे। लेट से हम यहाँ पे 25 वाले को तो कर ही नहीं सकते क्योंकि ये तो पर्याप्त नहीं है इसके लिए, इसको 40 के बी की नीड है लेट से, जबकि ये तो 20 के का ही है। लेट से इस 50 के वाले को हम यहाँ पर असाइन कर सकते हैं क्योंकि इसको 40 के चाहिए, जबकि इसको ये ब्लॉक है जो 50 के साइज़ का है, तो ये पर्याप्त है, मतलब कि इसको सफिशियंट है इस प्रोसेस के लिए, तो इसको हम अलोकेट कर सकते हैं। इसको भी कर सकते हैं, 100 को भी और 200 को भी कर सकते हैं, ये तो काफ़ी बड़े हैं, ये तो पर्याप्त है। बट जो एक, मतलब कि एक जो भी हमें पर्याप्त हो उसको हम यहाँ पे अलोकेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या इशू आता है, यहाँ पे इशू यही आता है कि हम अलग-अलग ब्लॉक हैं, कौन से ब्लॉक को असाइन करें, भाई अब यहाँ पे हम कह सकते हैं कि हमारा जो प्रोसेस है इसको 40 के बी की नीड है, लेट से 40 के बी की। तो अब जबकि यहाँ पे हमारे पास एक प्रोसेस है, लेट से एक ब्लॉक है जिसमें 25 के बी का है, वो उसको चलो अलोकेट करेंगे नहीं क्योंकि वो तो पर्याप्त नहीं है, है ना। अब बाकी के तीन ब्लॉक है हमारे पास, ये 50 के का है, ये 100 के का है, ये 2 के का है, है ना, 200 के का है। अब, अब तीन ब्लॉक हैं हमारे पास जो मतलब कि सफिशियंट है। अब कौन तीन में से किसको हम पर यहाँ पे असाइन करें, कौन से ब्लॉक को प्रोसेस को दें, कहने का मतलब ये है हम 50 के को दे सकते हैं, 100 के को दे सकते हैं, 200 के को दे सकते हैं। अब 200 के को देंगे तो इसको तो 40 के बी की नीड है, जबकि बाकी की 160 के बी मेमोरी है वो वेस्ट जाएगी, उसको कोई और यूज नहीं कर पाएगा। 100 के को भी देंगे तब भी यहाँ पे आप कह सकते हैं कि 60 के बी की जो इस वो है साइज मेमोरी है वो भी वेस्ट जाएगी, है ना। तो अब पॉइंट ये आता है कि हमारे पास कौन से ब्लॉक को यहाँ पे हम असाइन करें, है ना। तो इसके भी अलग-अलग कुछ मेथड्स होते हैं, कुछ एल्गोरिथम्स हैं बेसिकली। मतलब कि अब लेट से हमारे पास यहाँ पे तीन ब्लॉक्स हैं जो अवेलेबल हैं इस 40 के बी प्रोसेस के लिए, तो हम कौन से ब्लॉक को सर्च करें, मतलब सर्चिंग करते हैं पहले, ये तो चलो तीन ही लिए हैं, काफ़ी सारे ब्लॉक्स हो सकते हैं। तो बेसिकली operating system क्या करता है, इसको सर्च करता है इसमें कि कौन सा ब्लॉक इसके लिए अवेलेबल है, मतलब कि पर्याप्त है, और उसको कौन से ब्लॉक को हमें असाइन करना चाहिए। तो ये कैसे करेगा सर्च, इसके लिए भी बेसिकली क्या होते हैं, कुछ एल्गोरिथम्स होते हैं, उस एल्गोरिथम्स के बेस पे बेसिकली हम उस ब्लॉक को सर्च करते हैं कि कौन से ब्लॉक को इसको हमें असाइन करना चाहिए। अब 200 के को असाइन कर देंगे तो इसको कह सकते हैं 160 के बी की मेमोरी है जो वेस्ट चली जाएगी, और 100 के बी है इसको असाइन करेंगे तो भी 60 के बी की जो मेमोरी है वो बेकार चली जाएगी, और 50 के बी वाले को हम यहाँ पे कर सकते हैं क्योंकि इसमें सिर्फ 10 के बी की मेमोरी जो वेस्ट जाएगी। तो कोशिश ये होती है कि मेमोरी का अच्छे से यूज़ कर पाएँ, मतलब कि जो मिनिमम वेस्टेज हो वहाँ पे ये कह सकते हैं हम। तो अब कैसे सर्च कर पाएंगे ये तो हम देख रहे हैं यहाँ पे, इसलिए हम बता रहे हैं कि 50 के बी का ब्लॉक है उसको असाइन कर देंगे। बट operating system कैसे डिसाइड करेगा कि कौन सा ब्लॉक है जो इस प्रोसेस के लिए पर्याप्त है, इसको असाइन करना चाहिए। तो इसके लिए बेसिकली हम यहाँ पे कुछ एल्गोरिथम्स हैं उनका यहाँ पे यूज़ करते हैं। अब वो एल्गोरिथम्स कौन कौन से हैं उनको यहाँ पे हम देख लेते हैं। बेसिकली इनमें बेसिकली यहाँ पे पहला हो जाएगा, जैसे चार एल्गोरिथम्स कह सकते हैं। एक तो हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा फर्स्ट फिट, है ना, ये हो गया फर्स्ट फिट। एक सेकंड हो जाएगा नेक्स्ट फिट, अभी मैं आपको समझाऊंगा इनका क्या मतलब है, नेक्स्ट फिट। थर्ड हो जाएगा यहाँ पे बेस्ट फिट, और लास्ट हो जाएगा वर्स्ट फिट।
है ना। तो ये बेसिकली चार एल्गोरिथम्स हैं जिनके बेस पे यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं कौन से ब्लॉक को यहाँ पे असाइन करना चाहिए, है ना। सो जैसे पहला है फर्स्ट फिट। अब फर्स्ट फिट में क्या करते हैं कि हमारे पास लेट से इधर मैं लिख देता हूँ, हमारे पास लेट से ये मेमोरी है, है ना। अब इस मेमोरी को कई ब्लॉक्स में, मल्टीपल ब्लॉक्स में डिवाइडेड है। और जैसे मैंने आपको बताया था कि लेट से इसकी टेन के बी साइज़ है, इसकी ट्वेंटी के हो सकता है, इसकी ट्वेंटी फाइव के हो सकता है, इसका फिफ्टी के हो सकता है, और लेट से इसका फोर्टी के भी हो सकता है, इसका हंड्रेड के हो सकता है, है ना। और इस तरीके से हमारी मेमोरी है लेट से डिवाइड है, है ना। अब यहाँ पे हमारे पास लेट से एक प्रोसेस आता है और उसको लेट से यहाँ पर चालीस के बी की मेमोरी की नीड है, है ना, इतने की नीड है। अब हम फर्स्ट फिट क्या करेगा, बेसिकली फर्स्ट फिट एल्गोरिथम है वो क्या बोलता है कि ब्लॉक को सर्च करना है, ऊपर से सर्च करते जाएंगे, पहला जो ब्लॉक मिलेगा, फर्स्ट फिट का मतलब पहला जो ब्लॉक मिलेगा जो कि उस प्रोसेस के लिए पर्याप्त है उसको हम असाइन कर देंगे। फर्स्ट फिट का मतलब जो पहला ब्लॉक मिलेगा पर्याप्त ब्लॉक उसी को असाइन कर देंगे। तो अब इसमें सर्चिंग करेंगे ऊपर से, टेन के बी वाला पहला ब्लॉक है, ये तो इसको पर्याप्त नहीं है क्योंकि चालीस के बी तो चाहिए ही चाहिए। ट्वेंटी के वाला ये भी पर्याप्त नहीं है, ट्वेंटी फाइव के बी वाला ये भी पर्याप्त नहीं है, तो यहाँ पे फिफ्टी के बी वाला ब्लॉक है ये पर्याप्त है, है ना। तो इसको यहाँ पे असाइन कर देंगे। तो फर्स्ट फिट के अकॉर्डिंग कौन सा ब्लॉक है, फिफ्टी के बी वाला ब्लॉक है, इसको असाइन कर देंगे, क्योंकि फर्स्ट फिट क्या बोलता है कि हम सर्च करते जाएंगे ऊपर से ब्लॉक्स को, जो पहला पर्याप्त ब्लॉक मिलेगा उसको असाइन कर देंगे। ये बेसिकली फर्स्ट फिट एल्गोरिथम कहता है। तो हमारे प्रोसेस को कितनी चाहिए थी, चालीस के बी चाहिए थी, बट फर्स्ट फिट के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे पचास के बी वाला ब्लॉक है जो असाइन कर देंगे। ठीक है, दस के बी वेस्ट जाएगी तो वो जाएगी। इस एल्गोरिथम के अकॉर्डिंग बोलेगा कि हमें फिफ्टी के बी वाला जो पहला ब्लॉक मिलेगा पर्याप्त उसी को हम असाइन कर देंगे। तो ये हो गया फर्स्ट फिट वाला। ओके, इसमें कितनी मेमोरी है जो वेस्ट जा रही है, टेन के बी तो वेस्ट जाएगी जाएगी क्योंकि प्रोसेस को चालीस के बी चाहिए। अब होता है नेक्स्ट फिट, दूसरा होता है नेक्स्ट फिट वाला एल्गोरिथम होता है। तो नेक्स्ट फिट क्या बोलता है बेसिकली कि अब ये नेक्स्ट फिट में क्या करेगा, ये फर्स्ट फिट के जैसे होता है। नेक्स्ट फिट एल्गोरिथम है ये सेम लगभग किसके जैसे होता है, फर्स्ट फिट के द्वारा ही होता है, फर्स्ट फिट के जैसा ही होता है, बिकॉज इसमें भी सर्च करते जाएंगे और जो पहला ब्लॉक मिलेगा पर्याप्त ब्लॉक उसी को सीपीयू को असाइन कर देंगे। बट इसमें फ़र्क क्या है, फर्स्ट फिट में तो क्या होता था, हम जो सर्चिंग कर रहे हैं फर्स्ट फिट में बेसिकली वो कहाँ से कर रहे हैं, स्टार्ट से कर रहे हैं। सर्चिंग है जो स्टार्टिंग से कर रहे हैं, स्टार्टिंग से मतलब कि यहाँ से स्टार्ट करेंगे फर्स्ट फिट में। अब नेक्स्ट फिट में क्या होता है कि नेक्स्ट फिट मतलब कि अगला फिट, मतलब कि पहला पर्याप्त ब्लॉक तो इसको यहाँ मिल गया था, यहाँ तक हमने सर्च कर लिया था। ऑलराइट, सो अब नेक्स्ट फिट क्या बोलता है कि फर्स्ट फिट के जैसा ही है, हम सर्चिंग करेंगे, जो भी पहला पर्याप्त ब्लॉक मिलेगा उसको असाइन कर देंगे। बट यहाँ पे सर्चिंग कहाँ से स्टार्ट करेंगे वो हम यहाँ पर स्टार्टिंग से नहीं करेंगे, लास्ट टाइम कहाँ तक सर्च कर चुके थे वहाँ से आगे सर्चिंग स्टार्ट करेंगे। तो लास्ट टाइम हम यहाँ तक तो सर्च कर चुके थे, तो यहाँ से आगे सर्चिंग करना स्टार्ट करेंगे हम, यहाँ से आगे सर्च करेंगे और जो भी पहला पर्याप्त ब्लॉक मिलेगा उसी को सीपीयू असाइन कर देंगे। तो ये भी नेक्स्ट फिट है जो भी फर्स्ट फिट के जैसा ही हुआ, क्योंकि जो पहला पर्याप्त ब्लॉक मिलेगा उसी को सीपीयू असाइन कर देंगे। बट इसमें फ़र्क यह है कि इसमें चेंज जो सर्चिंग है वो स्टार्टिंग से नहीं करते, उसमें सर्चिंग जो लास्ट टाइम कहाँ से कहाँ तक सर्च कर चुके थे वहाँ से आगे सर्चिंग करते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग हम ट्वेंटी फिफ्टी के तक तो सर्च कर चुके थे, अब हम आगे देखेंगे तो फोर्टी के वाला ब्लॉक आएगा। फोर्टी के वाला ब्लॉक है जो इसको पर्याप्त है क्योंकि इसको फोर्टी के ही चाहिए थी, तो इसको हम फोर्टी के यहाँ पे असाइन कर सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग फोर्टी के चाहिए और इसमें कोई भी यहाँ पे लेट से इसमें मेमोरी वेस्ट नहीं हुई यहाँ पे, है ना, कह सकते हैं कि जितना चाहिए उतने का ही ब्लॉक मिल गया, तो कुछ भी हो सकता है ये। अब जैसे है नेक्स्ट फिट है ना, ये तो हमने एग्जांपल लिया है कि इतनी इतनी साइज है। अब होता है एक best fit. Best fit basically क्या बोलता है, बेस्ट फिट ये बोलता है कि स्मॉलेस्ट जो ब्लॉक है, स्मॉलेस्ट पर्याप्त ब्लॉक है, मैं कह सकता हूँ यहाँ पे स्मॉलेस्ट पर्याप्त ब्लॉक है उसको असाइन करेंगे हम, उसको असाइन करेंगे। मतलब कि फर्स्ट फिट में क्या बोला, जो भी पहला पर्याप्त ब्लॉक मिला चाहे वो कितनी बड़ी साइज़ का ही हो उसको असाइन कर देंगे। बट बेस्ट फिट क्या कहता है कि नहीं, इसमें मेमोरी ज़्यादा वेस्ट होगी, हम क्या करेंगे जो भी पहला ब्लॉक मिलेगा उसको नहीं असाइन करेंगे, हम आगे भी चेक करते जाएंगे। जैसे उनमें छोटा सा छोटा ब्लॉक, स्मॉलेस्ट ब्लॉक जो कि उस मेमो प्रोसेस के लिए पर्याप्त है उसको असाइन करेंगे। तो इसके अकॉर्डिंग बेस्ट फिट के अकॉर्डिंग क्या होगा, हम सर्च करते जाएंगे। जैसे लेट से इसमें टेन के वाला है, इसको नहीं असाइन करेंगे क्योंकि तो पर्याप्त ही नहीं है, चालीस के चाहिए। ट्वेंटी के वाला है, इसको भी नहीं असाइन करेंगे क्योंकि इसको भी नीड नहीं है। ट्वेंटी फाइव के बी वाला ये भी पर्याप्त नहीं है, इसको भी नहीं करेंगे। अब यहाँ पे देखो फिफ्टी के वाला मिला हमारे पास, तो एक क्या मिला, एक तो हमारे पास मिला फिफ्टी के बी वाला, इसको हम असाइन कर सकते हैं क्योंकि पर्याप्त है। बट ये क्या बोल रहा है, नहीं पहले ये तो पहला फर्स्ट ऑर्डर, जो पहला ब्लॉक मिला उसी को नहीं करेंगे, स्मॉलेस्ट पर्याप्त ब्लॉक, पर्याप्त ब्लॉक सफिशिएंट ब्लॉक क्या ही हो सकते हैं, उनमें स्मॉलेस्ट को असाइन करेंगे ताकि मेमोरी कम से कम वेस्ट हो। तो पहला मिला हमारे पास पर्याप्त ब्लॉक कितना, पचास के बी वाला। आगे सर्च करते जाएंगे, एक मिला चालीस के बी वाला, तो दूसरा कितना मिला चालीस के बी, ये भी पर्याप्त है क्योंकि चालीस के बी चाहिए, चालीस के बी है। तीसरा कितना है हंड्रेड के बी वाला, तो तीसरा कितना है हंड्रेड के बी वाला, लेट्स सी. तो तीन हमारे पास ब्लॉक मिले जो कि पर्याप्त हैं उस प्रोसेस के लिए। तो बेस्ट फिट क्या बोलता है, बेस्ट फिट बोलता है कि स्मॉलेस्ट ब्लॉक है ना उसको असाइन करेंगे। तो इनमें स्मॉलेस्ट कौन सा है, चालीस के वाला स्मॉलेस्ट है, तो इसको चालीस के बी वाले को हम इसको असाइन कर देंगे। इससे क्या होगा कि मेमोरी वेस्ट है जो कम होगी, कम मेमोरी वेस्ट होगी। अगर हम इसको असाइन कर देते तो दस के बी मेमोरी वेस्ट जाती है हमारी, और इसको असाइन कर देते तो यहाँ पे हमारी हंड्रेड है तो चालीस चाहिए, मतलब सिक्सटी के बी की मेमोरी वेस्ट जाती। बट बेस्ट फिट क्या बोलता है, स्मॉलेस्ट, तो इसको यहाँ पे असाइन करेंगे तो कम से कम मेमोरी वेस्ट होगी। कम से कम मतलब ये तो चलो चालीस है, चालीस ही प्रोसेस को चाहिए, लेट से फोर्टी फाइव के बी का होता तो हम इसमें क्या जाता है, इसमें सिर्फ पाँच के बी की मेमोरी ही वेस्ट होती। ऑलराइट, सो ये हो गया हमारा बेस्ट फिट। एक होता है वर्स्ट फिट। वर्स्ट फिट का मतलब क्या होता है, ये सबसे बेकार होता है। इसमें क्या होता है, इसमें जो भी लार्जेस्ट ब्लॉक मिलेगा जो लार्जेस्ट ब्लॉक है उसको सीपीयू को असाइन कर देंगे। तो ये बेकार है सबसे, क्योंकि बड़े से बड़े ब्लॉक को असाइन कर रहे हैं तो उसमें मेमोरी वेस्ट काफ़ी ज़्यादा होगी। तो इसका एग्जांपल ये है कि हमारे पास प्रोसेस कितने हैं, जैसे अवेलेबल कितने हैं, एक तो लेट से पचास के बी का था हमारे पास, एक चालीस के बी का पर्याप्त ब्लॉक था, एक हंड्रेड के बी का था, है ना। तो इसमें क्या बोलेगा, वर्स्ट फिट क्या बोलेगा कि जो सबसे बड़ा ब्लॉक है ना उसी को असाइन कर दो। तो ये सबसे ब्लॉक बड़ा ब्लॉक कितना हंड्रेड के वाला है, तो इसके अकॉर्डिंग हम हंड्रेड के बी वाले ब्लॉक को असाइन कर देंगे। तो ये एक तरीके से वर्स्ट है ना, क्योंकि इसमें मेमोरी वेस्ट बहुत ज़्यादा हो रहा है। लेट से टू हंड्रेड के बी वाला होता कोई तो हम टू हंड्रेड के बी वाले को यहाँ पे असाइन कर देते, तो वन सिक्सटी के बी तो वेस्ट ही जाती है हमारी। तो कहने का मतलब ये एल्गोरिथम से best fit, first fit, next fit, best fit और वर्स्ट फिट, ये आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। मैंने आराम से एग्जांपल लेके यहाँ पे समझाया है कि क्या फर्स्ट फिट होता है, नेक्स्ट फिट क्या होता है और बेस्ट फिट क्या होता है और वर्स्ट फिट क्या होता है, है ना। सो अब यहाँ पे और नेक्स्ट पॉइंट आएगा हमारा, वो डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट बेसिकली हमारा है segmentation क्या होता है। ओके, segmentation क्या होता है उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो segmentation बेसिकली क्या है ये हम यहाँ पे समझेंगे सबसे पहले। ओके, तो segmentation अब हमने यहाँ पे देखा कि हमारा जो लेट से कोई हमारा मेमोरी है, अब इसको हम क्या करेंगे, अलग-अलग सेगमेंट्स में यहाँ पे डिवाइड कर दिया जाता है। जो segmentation में क्या करते हैं, ये memory management करने का एक तरीका है जिसमें हम क्या करते हैं, प्रोसेस या ब्लॉक्स, जो हमारा प्रोसेस या कोई टास्क होता है उसको मल्टीपल सेगमेंट्स में डिवाइड कर देते हैं। जैसे हमारा ये लेट से मेमोरी है प्रोसेस की, अब इसको हम क्या करेंगे, अलग-अलग सेगमेंट्स में यहाँ पे असाइन कर दें, वो डिवाइड कर देंगे। जैसे कह सकते हैं ये सेगमेंट लेट से जीरो है, ये सेगमेंट टू है, ये सेगमेंट थ्री है, ये सेगमेंट वन है और ये सेगमेंट फोर है। ये मैं ऐसे लिख रहा हूँ कि सीक्वेंस में होना ज़रूरी नहीं है कि जीरो के बाद सेगमेंट वन ही आएगा, वन के बाद सेगमेंट टू और थ्री आएगा, ऐसे सीक्वेंस में होना ज़रूरी नहीं है। ये अलग अलग सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिए जाते हैं। ये सेगमेंट्स कहीं भी हो सकते हैं रैंडमली, जीरो थ्री टू वन, ज़रूरी नहीं है सीक्वेंस में हो वो जीरो के बाद वन फिर टू फिर थ्री, ऐसा नहीं है, इसलिए मैंने अलग अलग लिखा है। तो बेसिकली इसको सेगमेंट्स में यहाँ पे डिवाइड कर दिया। अब ये क्या बोलता है segmentation में, मैं आपको समझाऊँ क्या होता है segmentation. Segmentation एक memory management करने का तरीका ही होता है। इसमें क्या होता है कि प्रोसेस का जो मेमोरी स्पेस होता है उसको मल्टीपल सेगमेंट्स में डिवाइड कर देते हैं, मल्टीपल सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया जाता है। अब इन सेगमेंट्स में हम क्या करेंगे, इसके लिए एक segmentation टेबल को यहाँ पे यूज किया जाता है। सेगमेंट टेबल है उसको मेंटेन किया जाता है। अब बेसिकली यहाँ पे मल्टीपल सेगमेंट्स हमने बना दिए और वो सेगमेंट्स रैंडमली है, तो इसको मैनेज तो करना पड़ेगा ना, पता तो होना चाहिए ना कि कौन से सेगमेंट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, कौन सा कहाँ तक है। तो इसके लिए एक segmentation टेबल का यूज करते हैं, जिसमें क्या होता है, पहले कॉलम में क्या होता है हमारे पास बेस एड्रेस होता है और दूसरे में क्या होता है लिमिट होता है। मतलब कि जो segmentation है उसका बेस एड्रेस होगा और यहाँ पे लिमिट होगा। और इधर लेट से मैं इस तरीके से डिवाइड कर देता हूँ, ये segmentation टेबल है। तो ये लेट से जीरो सेगमेंट, वन सेगमेंट और टू सेगमेंट, ये इस तरीके से segmentation टेबल मैनेज होती है। तो अब जैसे हमें पता तो होना चाहिए ना कि सेगमेंट में तो हमने डिवाइड कर दिया बेसिकली, तो कौन सा सेगमेंट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, कहाँ तक है, वो हमें समझ आना चाहिए ना। तो इसके लिए सेगमेंट टेबल का यूज़ करते हैं। अब इसमें पूरी इन्फॉर्मेशन होती है segmentation की, वो स्टोर होती है। जैसे मैं बात करूँ जीरो सेगमेंट की, तो जीरो सेगमेंट लेट से कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, लेट से हंड्रेड से स्टार्ट हो रहा है, है ना। तो यहाँ पर इसका बेस एड्रेस क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। अब इसकी साइज़ कितनी है, लेट से इसकी साइज़ यहाँ पे फिफ्टी है, मैं एग्जांपल लूँ तो इसमें इसकी लिमिट है वो साइज़ यहाँ पे फिफ्टी स्टोर हो जाएगा। तो अब दूसरा सेगमेंट कहाँ से स्टार्ट है, लेट से वो थ्री हंड्रेड से स्टार्ट है, उसकी साइज़ कितनी है, लेट से हंड्रेड है। तीसरा सेगमेंट लेट से फोर हंड्रेड से स्टार्ट है, उसकी साइज़ कितनी है, लेट से टू हंड्रेड है। तो इस कहने का मतलब है इससे हम पता कर सकते हैं कौन सा सेगमेंट कहाँ से स्टार्ट है, कहाँ तक है। जैसे हमें जीरो सेगमेंट की बात करें तो हमें पता है कि इसका बेस एड्रेस हंड्रेड है, मतलब कि ये हंड्रेड से स्टार्ट होगा। अब हंड्रेड जहाँ भी होगा, अभी हंड्रेड यहाँ पे, लेट से हंड्रेड यहाँ पे होता तो हम यहाँ से समझते हैं कि ये जीरो सेगमेंट है, यहाँ से स्टार्ट है और कहाँ तक जाएगा, इसकी लिमिट कितनी है, फिफ्टी है, तो भाई ये फिफ्टी तक का है, तो मतलब ये वन फिफ्टी तक यहाँ तक का ये है, इस तरीके से समझ सकते हैं। तो बेसिकली segmentation क्या होता है, जो प्रोसेस के मेमोरी को हम अलग अलग सेगमेंट्स में डिवाइड करते हैं, इसी को बेसिकली हम segmentation बोलते हैं। और segmentation के लिए यहाँ पे एक टेबल यूज की जाती है जिसको सेगमेंट टेबल बोलते हैं। सेगमेंट टेबल में बेसिकली दो दो चीज़ें, दो इन्फॉर्मेशन हम स्टोर करते हैं, एक होता है बेस बेस एड्रेस और दूसरा होता है लिमिट। तो ये बेसिकली आपको segmentation समझ आया। Segmentation होता क्या है, ये क्यों करते हैं, हम बहुत ज़्यादा डेप्थ में आपको नहीं जाना है, इसीलिए मैं आगे डेप्थ में नहीं बता रहा, हमें इतनी ही नीड है आई थिंक, इससे ज़्यादा नीड हमें नहीं है। तो segmentation क्या है इतना समझना है आपको। Memory management का एक टेक्निक है, इससे मेमोरी को अच्छे से मैनेज किया जा सकता है और इसमें सेगमेंट टेबल का यूज़ होता है। Segmentation memory management का तरीका है जिसमें मेमोरी को सेगमेंट्स में यहाँ पर डिवाइड कर देते हैं। तो ये आपको यहाँ पर इतना याद रखना है जो कि आपके लिए काफ़ी है। अब यहाँ पर एक लास्ट पॉइंट आता है बेसिकली fragmentation. Segmentation आपको समझ आ गया। अब एक नेक्स्ट पॉइंट आता है जो होता है fragmentation. तो fragmentation क्या होता है ये आपको यहाँ पे समझना है। तो जब बेसिकली जो प्रोसेस है उसको हम मेमोरी में जब लोड करते हैं तो वह अलग अलग साइज, जैसे हमने इतना भी समझा था कि प्रोसेस को जैसे मेमोरी है हमारी क्या होता है कई अलग अलग साइज़ के ब्लॉक्स में हम यहाँ पे डिवाइड करके रखते हैं। जब कोई भी प्रोसेस है हमारा उसको लेट से एग्जीक्यूट करना है तो उसको मेमोरी में हमें लोड करना होगा, लोड करना होगा तो उसको मेमोरी में लोड करेंगे तो उसको किसी ब्लॉक में लोड कर देंगे। लेट से उसको इस ब्लॉक में यहाँ पे लोड कर दिया, लेट से ये हंड्रेड के का ब्लॉक है, जबकि हमारा प्रोसेस है उसको लेट से फोर के भी चाहिए, तो किसी भी ब्लॉक में हमने लोड कर दिया। अब वो ब्लॉक है जो फिक्स साइज़ का भी हो सकता है, वेरिएबल साइज़ की भी हो सकते हैं, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। तो अब बेसिकली यहाँ पे क्या होता है कि हम इसको लोड तो कर देते हैं, बट कई बार क्या होता है कि हम जो ब्लॉक हमने उसको प्रोसेस को असाइन किया वो बड़ा होता है। जैसे हमने एग्जांपल लिया है फोर के वाला, जैसे हमने लेट से इस ब्लॉक को असाइन कर दिया जिसकी साइज़ है यहाँ पे हंड्रेड के बी, और हमारा जो प्रोसेस है लेट्स से इसमें पी वन हमने असाइन कर दिया, जबकि पी वन की साइज़ कितनी है फोर्टी के बी। तो इसमें क्या हुआ, ये प्रोसेस बड़ा है ना एक तरीके से, इसमें तो चालीस के बी चाहिए जबकि हंड्रेड के बी का, इसमें सिक्सटी के बी तो वेस्ट ही जाएगा एक तरीके से। तो इसमें क्या होता है कि इसको हम बेसिकली डिवाइड डिवाइड कर देते हैं, हम इस ब्लॉक को फर्दर हम यहाँ पे डिवाइड कर देंगे किसमें, दो ब्लॉक्स में यहाँ पे डिवाइड कर देंगे। लेट्स से ये फोर्टी वाला, ये सिक्सटी वाला, तो इसमें प्रोसेस को असाइन कर देंगे, बाकी जो सिक्सटी के बी है ये बेसिकली फ्री हो जाएगा। इसको फ्री कर देते हैं ताकि इसको कहीं और प्रोसेस के लिए काम में ले सकें। अगर एक ही प्रोसेस को हंड्रेड के बी देंगे तो इसको कोई और, इसको चाहिए फोर्टी के बी, तो जो सिक्सटी के बी रिमेनिंग है उसको कोई और यूज नहीं कर पाएगा, वो अनयूज रहेगा। तो इसको क्या करेंगे बेसिकली इस ब्लॉक को फ्रेगमेंट, मतलब कि इसको वापस से दो पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, और जो बाकी इससे क्या होगा, जो अनयूज स्पेस है उसको, ये जो अनयूज्ड स्पेस है इसको बाद में हम यूज कर सकते हैं आगे, इसको फ्री कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं fragmentation, इसको बोलते हैं fragmentation. तो बेसिकली यहाँ पे fragmentation क्या होता है आपको समझ आया कि जो एक्स्ट्रा स्पेस होता है उसको उसको मल्टी उसको यूज करने के लिए हम उसको मल्टीपल पार्ट्स में, उसको अलग पार्ट्स में वापस से डिवाइड कर देते हैं ताकि उसको फ्री करके उसको हम यूज कर सकें वापस से। तो इसको fragmentation बोलते हैं। अब fragmentation भी बेसिकली यहाँ पे दो टाइप के होता है, एक होता है इंटरनल fragmentation और एक होता है यहाँ पे एक्सटर्नल fragmentation. तो इंटरनल दो टाइप का होता है, बस इतना ही आपको याद रख लेना है, इंटरनल fragmentation और एक होता है यहाँ पे एक्सटर्नल, एक होता है एक्सटर्नल fragmentation. तो ये बेसिकली यहाँ पे हमने हम पढ़ा memory management के बारे में, जिसने हम जिसमें हमने क्या क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने यहाँ पे बात की memory management. Memory management में हमने देखा कि memory management क्या होता है, मेमोरी को कैसे मैनेज करते हैं, और इसमें फिर हमने देखा एड्रेस में लॉजिकल एड्रेस या वर्चुअल एड्रेस क्या होता है, फिजिकल एड्रेस क्या होता है। फिर हमने देखा कि जो एड्रेस फिजिकल एड्रेस स्पेस क्या होता है, लॉजिकल एड्रेस स्पेस क्या होता है, उसको मैपिंग कैसे करते हैं, मेमोरी मैपिंग क्या होती है, है ना, और कैसे मैम एड्रेस को ट्रांसलेट किया जाता है, जो हमारा लॉजिकल एड्रेस है उसको फिजिकल एड्रेस में कैसे ट्रांसलेट करते हैं। इसके बाद हमने देखा कि memory management या मेमोरी एलोकेशंस की टेक्निक्स क्या होती हैं। सिंगल पार्टीशन होता है, मल्टीपल पार्टीशन होता है, और मल्टीपल पार्टीशन में भी हमने देखा यहाँ पे एक होता है फिक्स साइज पार्टीशन, एक होता है वेरिएबल साइज पार्टीशन। उसके बाद हमने देखा कि अब इनमें से किस ब्लॉक को हमें असाइन करना है प्रोसेस को, तो इसके एल्गोरिथम्स होते हैं, एक होता है best first fit, next fit, best fit और वर्स्ट फिट। तो ये भी हमने एग्जांपल के द्वारा यहाँ पे समझा। लास्ट पे हमने समझा segmentation क्या होता है और हमने समझा fragmentation क्या होता है। segmentation और fragmentation के हम बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, क्योंकि हम अगर डेप्थ में जाएंगे तो फिर तो आगे पेजिंग वगैरह यहाँ पे काफ़ी और डिटेल्स में चले जाएंगे। तो मेरे को लगता है कि अभी सिलेबस इसका फिक्स नहीं है, तो ये काफ़ी है, पर्याप्त है। जब एक बार सिलेबस आएगा तो हम और डिटेल में जितनी नीड होगी उतना यहाँ पे पढ़ लेंगे। अभी के लिए मेरे हिसाब से इतना पर्याप्त है, मैं इतना ही यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ क्योंकि हम TGT का सिलेबस फॉलो कर रहे हैं और मेरे हिसाब से उसमें इतना ही है, इससे ज़्यादा डेप्थ में हमें जाने की अभी ज़रूरत नहीं है। अगर ज़रूरत होगी तो हम जब इसका सिलेबस आ जाएगा तो अच्छे से मैं वापस से कोर्स लाऊंगा, तो वहाँ पे आपको अच्छे से समझा दूंगा। तो यहाँ पे कहने का मतलब है इस वीडियो में हमने कंप्लीट यहाँ पे memory management को पूरा डिस्कस कर लिया है, memory management यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। अब एक दो टॉपिक और हैं, जैसे फाइल मैनेजमेंट है, सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी मैनेजमेंट कैसे होता है, और यहाँ पे डिवाइस मैनेजमेंट क्या होता है। तो मेरे हिसाब से तीन या चार वीडियोज़ और बनेंगे जिसमें मैं कोशिश करूँगा कि एक ही वीडियोज़ में, जैसे इस वीडियो में हमने memory management को कंप्लीट कर दिया, एक वीडियो आएगी दूसरी उसमें मैं फाइल मैनेजमेंट को कंप्लीट कर दूंगा, क्योंकि छोटे छोटे टॉपिक हैं। एक तीसरी वीडियो आएगी जिसमें हम क्या करेंगे, सिक्योरिटी मैनेजमेंट, सिक्योरिटी कैसे होता है, operating system सिक्योरिटी को कैसे मैनेज करता है उसको बता दूंगा। और एक लास्ट वीडियो बना देंगे जिसमें हम लेट से डिवाइस मैनेजमेंट को बता दूंगा। और फिर एक वीडियो कोई जिसमें कोई पॉइंट छूट जाएगा, जैसे फोर्क जॉइंट वगैरह ये होते हैं, ये पॉइंट मुझे पता है क्या क्या छूटा हुआ है अभी, आप फिक्र ना करें, मैं सारे टॉपिक्स को पढ़ाऊंगा। तो मैं कहने का मतलब है कि इसमें अभी मैं सिर्फ तीन से चार वीडियोज़ और आएंगी और इसमें मैं operating system को कोशिश करूंगा यहाँ पे कंप्लीट करने की। और टाइम के लिए यहाँ पे अभी मैनेज नहीं हो पा रहा है, इसलिए मैं टाइम पे वीडियो नहीं ले पा रहा। अभी मैं कोशिश करूँगा एक दिन में मैं दो दो वीडियो यहाँ पे लाऊँ, तो जैसे आज एक वीडियो और लाऊंगा मैं शाम को, फिर कल भी मैं कोशिश करूंगा एक या दो वीडियोज़ तो लाऊं, एक तो आएगी ही आएगी, हो सकता है दो वीडियोज़ भी लाऊं। तो इस तरीके से मैं दो तीन दिन में इस operating system को कंप्लीट कर दूंगा। फिर दो तीन दिन में हम कोशिश करेंगे C++ Programming को कंप्लीट कर दें। तो इस तरीके से मैं दिवाली तक, कहने का मतलब है कि आप दिवाली मना के फ्री होंगे तो हम तक ये दो सब्जेक्ट्स को मैं पढ़ा दूंगा, और वापस से हम दिवाली के बाद फ्री होकर वापस से स्टार्ट करेंगे क्लासेज, तो हम नई दो सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे। इन दो सब्जेक्ट्स को मैं कोशिश करूँगा यहाँ पे कंप्लीट कर दूँ। सो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इससे आपको काफ़ी कुछ समझने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि वीडियो कैसी लगी, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, दोस्तों को बता सकते हैं अपने इस चैनल के बारे में, जहाँ पे कंप्यूटर साइंस का हम यहाँ पे Rajasthan computer teacher या TGT PGT हो, इनके लिए कोर्स डिस्कस कर रहे हैं। तो इस चैनल के बारे में बता सकते हैं। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो, शेयर करो जल्दी से जल्दी, हमें एक हज़ार वन के करने हैं ताकि हम फिर वन के होते ही मैं लाइव यहाँ पे स्टार्ट कर दूंगा आपको। ये बस वन के करवाने हैं, उसके बाद मैं लाइव स्टार्ट कर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।